पाकिस्तान की जहांसे में अमेरिका फंस गया जिस पाकिस्तान को बार बार आतंकी देश कहते हुए अमेरिकी राश्रुपती दोनल ट्रम्प ठकते नहीं थे अब उसी पाकिस्तान में ट्रम्प को अपना दोस्त दिखता है और ये सब तब हो रहा है जब पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान पाकिस्तान के आतंकी होने के सारी सुबूत दे रहे हैं ऐसे अंतराश्री आतंकियों को भी पनहा और शेह पाकिस्तान से मिलती है पाकिस्तान की नापाग भरती से बेगुनाहों का खून बहाने की ट्रेनिंग लेते और देते हैं। ट्रंप ने कश्मीर पर पधान मंतरी नरेंडर मोदी का नाम लेकर चूट बोला, उसकी किरकिरी काफी फैल चुकी है। लेकिन उससे जादा अमेरिका की वो महर्बानी सवालों की नई फुल्भुलाईया खड़ी कर रही है, जो आतंक का दूसरा नाम बन चुके पाकिस्तान पर परस रही है। पाकिस्तान कैसे दुनिया का सबसे बड़ा आतंकवादी देश है। इसके लिए किसी दूसरे को कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है। सारी बात तो उसके प्रधान मंतरी इमरान खान खुद ही कुबूल कर चुके है। इमरान का पहला कुबूलना मत पुलवामा हमले में जैश कहाओ है। पाक आर्मी तयार करती है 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 इम्रान का तीसरा कभूल नामा लादेन को पाकिस्तान ने चुपाया करेचल का थाली से ले परादारर का लादेन का लादेन। हम टो सिरन ने औरे से लादार का लेसीन le Brexit से MPG тыас Sch लेंडिक हैं सvenir का लादेन पेलिश्न आख लिए लुए्साइवार्ण लिच्पाई लेकरण लो lag आसान इम्रान का चौथा कबूल नामा पाकिस्तान में 40,000 आतंकी मौझूद। इम्रान का चौबूल नामा पाकिस्तान में 40,000 आतंकी संगठत सक्रिया। इम्रान का चौबूल नामा पाकिस्तान में 40,000 आतंकी संगठत सक्रिया। इम्रान के खिलाफ लड़ने वाला फरिष्टा दिखने लगा। पाकिस्तान के चाहसे में आया अमेरिका के राश्रपती डॉनल ट्रॉम को चाहिए कि एक बार फिर अपना ही पुराना बयान सुने। 20 U.S. designated foreign terrorist organizations are active in Afghanistan and Pakistan, the highest concentration in any region, anywhere in the world. For its part, Pakistan often gives safe haven to agents of chaos, violence and terror. These killers need to know they have nowhere to hide, that no place is beyond the reach of American might and American arms. लेकिन अमेरिका अपने ही वादों और बयानों से पलट रहा है, आतंक से लड़ने के नाम पर वो फिर से पाक को पैसे मुहया करा रहा है, जो आतंक के लिए खादबानी का काम करेगा. आज तक बेरो. अब हम आपको पाकिस्तान के कुछ ऐसे आतंकवादी संगटनों का नाम बता रहे हैं, जिनके खतरनाक और खूनी रादों पर दुनिया भर की नजर है. इनमें शुमार है जैशे मुहमद, जिसका सरगना मसूद अजहर है. जिसे कुछ दिन पहले ही अंतराश्टी आतंकी घुशित किया गया है. अमरिका के दोस्त पाकिस्तान के आतंकवादी संगटन, हम एक एक करके उनका नाम आपको दिखा रहे हैं, जैशे मुहमद, लश्कर एतयबा, दूसरा नाम, जिसका सरगना अंतराश्टी आतंकवादी हाफिज सईध है. इनके अलावा पाकिस्तान के खुंखार आतंकवादी संगटनों में हिजबल मुजाहिदीन का नाम भी प्रमुकता से है. हिजबल मुजाहिदीन और इसके बाद हरकत उल मुजाहिदीन इसका भी नाम सामनी आता है. यानि कि एक के बाद एक ये देखे अलवदर, अलवदर के आगे बढ़ते हुए दुख तराने मिल्लत, ये तमाम वो आतंकवादी संगटन हैं जिनके हम नाम बता रहे हैं तहरे के तालीबान पाकिस्तान आतंकवादी जहां पर फलते हैं, पूलते हैं और बलुचिस्तान रिपाप्लिकन आर्मी और लशकरे बलुचिस्तान ये चंद नाम हैं वैसे तो पाकिस्तान में आतंकवादी संगटन हर जगह मिल जाते हैं जो हंदुस्तान के खलाफ आग उगलते हैं और हंदुस्तान के खलाफ तयारी करते हैं ताकि वो आकर हमारे मुल्क में औस्थरता प्यादा कर पाएं Up वंग- अब सवाल उटता है कि, अमेरिका आतंग फैलाने वाले देश पाकिस्तान पर इतना महरबान आखरच्यों हो रहा है दोरसल अमेरिका का अमेरिकी रास्टुपती डोनल्ड ट्रम्म भूल गये है अन्-बाद, उसके बाद भी पाकिस्तान ने दोस्ती के नाम पर अमरीका को सर्फ धोखा ही दिया है. दुनिया के सबसे ताकतवर देश के राश्ट्रपती की गूटनीतिक पहली समझ से परे दिखती है. जिस पाकिस्तान को आतंकियों का पनहगार मानते थे, अब उस पर ही ऐसी महरबानी उम्री की दुनिया हैरान है. तो सवाल है कि पाकिस्तान के जरिये अमेरिका अपने कौन से हित साधना चाहता है. अफगानिस्तान में 20 साल से अमेरिकी फौज फसी हुई है. टरंप उससे निकलना चाहते हैं और उनको लगता है कि पाकिस्तान की मदद से वो अपना लक्ष पूरा कर लेंगे. दुनिया मानती है तो मानती रहे कि तालिबान के साथ पाकिस्तान के बड़े दोस्ताना संबंध हैं और आतंक को बढ़ःवा देने में पाकिस्तान की बड़ी भूमिका है. लेकिन अमेरिका को लगता है कि पाकिस्तान ही अफगानिस्तान में तालिबान से उसकी लड़ाई में मददगार हो सकता है. जबकि पाकिस्तान का ट्रैक रिकॉर्ड बताता है कि भारत ही नहीं बल्कि अमेरिका भी पाकिस्तान के आतंकी हमले का शिकार बना है. 9-11 के आतंकी हमले के डेर साल बाद अमेरिका ने माना कि पाकिस्तान में बैठ कर ही अलकाइदा के सरगना उसमा बिन लादेन ने उस आतंकी घटना को अंजाम दिया था बाद में अमेरिका ने पाकिस्तान में ही उसामा बिल्लादेन को मार गिराया लेकिन इसमें तस साल लग गए जबकि 9-11 की घटना के बाद भारत ने खुल कर अमेरिका का समर्थन किया था दरसल दीवालिया होने की कगार पर खड़े पाकिस्तान ने अमेरिका से भीख मांगी और इसके लिए आतंकियों पर कड़ी कारवाई करने का भरोसा दिया लेकिन भारत को पता है कि अमेरिका पाकिस्तान के आतंकि संरक्षन के जहासे में फश चुका है और अपने लिए धोखे का इंतजाम कर रहा है आज तक ब्यूरू पाकिस्तान की माली हालत बेहत खराब हो गई है आलंग यह है कि एक साल में उसको सोलह सौ करोर रुपै का कर्ज कईदेशों से लेना पड़ा वो अमेरिका से भी 130 करोर रुपै का कर्ज चाहता है जिसको ट्रम्प ने सस्पन कर रखा है पाकिस्तानी प्रधानमंसरी इमरान पाकिस्तान इसलिए ट्रम्प की जरूरत से ज़ादा लल्लो चपो करते हुए कैमरे में कैद हुए कि ट्रम्प का दल पसीजे और उनके कटोरे में राहत के कुछ डॉलर आ जाए पाकिस्तान का ख़जाना खाली है इसलिए उसके प्रधानमंसरी इमरान खान भीक का कटोरा लेकर अमेरिका की शराड में गए अभी तो वहाँ ये साफ नहीं है कि अमेरिका उन्हें 130 करोल डॉलर की मदद करेगा या नहीं लेकिन इमरान ने ट्रम्प की जैजैकारी में कोई कसर नहीं छोडी पिछले एक साल में पाकिस्तान ने 1600 करोल डॉलर का कर्ज लिया है अपने वजूद के 72 वर्षों में पाकिस्तान का ये सबसे बड़ा कर्ज है इसमें से सबसे बड़ा हिस्सा चीन का है जबकि सजुदी अरब, सयुक्त अरब अमीरात और कतर से भी पाकिस्तान कर्ज ले चुका है पाकिस्तान ने अमेरिका से भी 130 करोर डॉलर का कर्ज मांगा था जिसको पिछले साल नवंबर में अमेरिका ने निलम बिद कर दिया अब नए बंते समीकरण में पाकिस्तान को अमेरिका से आस बंद गई है लेकिन अभी तया नहीं कि अमेरिका पैसा देगा या नहीं और देगा भी तो कब देगा कहते है ना कि बाप बड़ा ना भाया सबसे बड़ा रुपईया उस रुपईया के लिए इमरान सारे जतन कर रहे है आज तक बिरो आतंग के खलाफ लड़ाई में पाकिस्तान ने हमेशा ही अमेरिका को धोखा और जहासा दिया है जबकि हिंदुस्तान ने मदद की लेकिन अमेरिकी राष्ट्रपती डोनल्ड ट्रम्प अचानक पाकिस्तान पर नरम पढ़ते दिख रहे है तो सवाल है कि क्या वो हिंदुस्तान से कोई कूटनेतिक हिसाब किताब बराबर करने के चक्कर में अपने लिए मुश्किलों को नियोता तो नहीं दे रहे अमेरिका के राष्ट्रपती डोनल्ड ट्रम्प पाकिस्तान पर इतने महरमान हुए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर बड़ा जूट बोल गए अब सवाल है कि ट्रम्प अचानक भारत की जगा पाकिस्तान को तरजीह क्यों देने लगे अमेरिका चाहता है कि भारत उसके प्रोड़क्स पर टैरिफ कम करे लेकिन भारत इसके लिए तयार नहीं क्लाइमेट चेंज के मुद्धे पर भी अमेरिका के गेर जिम्मदार रवये के आगे भारत जुका नहीं इरान पर अमेरिका के रुख का भारत ने कभी समर्थन नहीं किया जो अमेरिका को पसंद नहीं होगा साथ ही पाकिस्तान के जरिये ही वो अफगानिस्तान से अपनी सेना को निकालने की रणनीती भी बनाना चाहता है पाकिस्तान और अमेरिका ने मिलकर अपना नहला फेका है इंतजार कीजिए हिंदुस्तान के तहले का आज तक्पिरो पाकिस्तान के ओपर किसी भी तरह की नरम दली अमेरिका को महंगी पड़ सकती है यह हमने इतिहास की जरोखे में भी देखा है कि किस तरह से अपनी जमीन का इस्तिमाल करता है पाकिस्तान आतंकवात को बढ़ाने के लिए पालने के लिए उसे पोस्तने के लिए अब आगे इस पूरे मामले में किस तरह से दुनिया का रुख रहता है और हंदुस्तान अपनी रड़नितिक चाल आगे कैसे बढ़ाता है इस पर बनी रहेगी आज तक की नजर विशेश में बसता ही लेडिस खबरों के लिए यूही देखते रही है आज तक और इस वीडियो के पसंदाने पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले